घर में फंसे रहना काफ़ी बोरिंग हो सकता है क्योंकि आप कहीं जा भी नहीं सकते हैं, इसलिए आपके लिए खुद को बिजी रख पाना या फिर कुछ मज़ेदार करना मुश्किल हो सकता है। लेकिन आप परेशान न हो, ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जिन्हें करके आप घर पर बोर होने से बच सकते हैं। आप अपनी फैमिली के साथ में गेम खेलना, मूवी देखना, स्नैक्स बनाना या फिर आपका खुद का पिलो फोर्ट बनाने जैसी कई चीज़ें कर सकते हैं। आपको किसी बोरिंग दिन को एक्साइटिंग बनाने के कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आइए जानते हैं ऐसे कौन से काम है जो आप कर सकते हैं जब आप बोर फील करें। Number 1, do craft. Crafts बनाना किसी बोरिंग दिन में एक साथ समय बिताने का एक अच्छा तरीका होता है। कुछ मज़ेदार, क्रिएटिव और डेकोरेटिव और आप जैसे भी क्राफ्ट बनाना चाहते हैं करें। कुछ प्रेरणा पाने के लिए पिंटरेस्ट पर देखें या फिर आपकी इमेजिनेशन को खुला छोड़ दें और अपने दिन को एक्साइटिंग बनाने के लिए कुछ यूनिक क्राफ्ट बनाएं। ग्लू से पेपर के पर एक शेप या कोई पिक्चर ड्रॉ करके देखें। इसके सूखने से पहले उसे एक शाइनी आर्ट पीस बनाने के लिए उस पर कुछ ग्लिटर या कलरफुल सैंड डाल दें। आप एक दूरबीन बनाने के लिए दो टॉयलेट पेपर रोल्स को एक साथ चिपका सकते हैं या एक कंस्ट्रक्शन पेपर या कार्डबोर्ड को एक पीस के ऊपर एक स्टिक और कलर पेपर की पत्तियों को चिपका कर आप खुद का एक पेड़ बना सकते हैं। नंबर 2, do painting और ड्राइंग। परेशान ना हो, आपको आपका खुद का एक आर्ट तैयार करने के लिए एक कुशल पेंटर या फिर एक आर्टिस्ट होने की भी जरूरत नहीं है। पेंटिंग या ड्राइंग करना अपने आप को व्यक्त करने का और बोरियत से लड़ने का एक अच्छा तरीका होता है। अगर आप बोर हैं और घर पर फंसे हुए हैं तो कुछ इंटरेस्टिंग आर्ट बनाकर अपने दिन को बहुत मज़ेदार बना लें। पेंटिंग या स्केचिंग के बेसिक्स को कोई भी सीख सकता है। अगर आप पहले से एक आर्टिस्ट हैं तो फिर खुद के लिए रिवर रॉक पेंट करने या फिर एक हॉर्स ड्रॉ करने जैसे चैलेंज तैयार करें। इसके अलावा ट्राई करने के लायक और भी कई दूसरे आर्ट्स और क्राफ्ट्स मौजूद है जिसमें वेट चाक ड्राइंग से लेकर स्कल्पचर तक शामिल है। क्या आपने कभी भी एक इन्फिनिटी मिरर या गैलेक्सी जार बनाया है? Number 3, enjoy your favourite song. आपके फेवरेट सॉन्ग के अलावा ऐसी बहुत कम ही चीज़ें हैं जो आपको आपकी जगह से उठने को मजबूर कर सके। आप आपके पुराने फेवरेट गाने सुन सकते हैं या फिर आपको पसंद आने वाले नई म्यूजिक की तलाश भी कर सकते हैं। आप चाहे तो भी सुनना चाहें, बस उसे प्ले करें और फिर शुरू हो जाए। म्यूजिक की नई स्टाइल्स या फिर ऐसे अलग अलग आर्टिस्ट को एक्सप्लोर करके देखें जिन्हें आपने कभी पहले ट्राई नहीं किया। अपनी खुद की प्लेलिस्ट बना लें। रिलैक्सिंग वर्कआउट के लिए या पढ़ने की एक प्लेलिस्ट बनाकर देखें जिससे आपकी बोरियत खत्म हो। Number 4, play your favourite video games. Video games भी किसी बोरिंग से दिन को और भी ज़्यादा एक्साइटिंग बनाने का परफेक्ट तरीका होता है। हर किसी के लिए एक गेम तो होता ही है, फिर चाहे वो तेज़ रफ्तार वाला शूटर गेम हो या फिर रेसिंग गेम। आपको जिस भी टाइप का वीडियो गेम अच्छा लगे, अपना फेवरेट गेम खेलना घर पर बिताए जा रहे किसी एक बोरिंग दिन का इस्तेमाल करने और उसे गुजारने का एक अच्छा तरीका होता है। इसके साथ ही ये उस समय अपने फ्रेंड के साथ में मज़ेदार समय बिताने का भी एक अच्छा तरीका होता है जब आप आपके घर से बाहर नहीं जा सकते। अगर आपके पास में भी काफ़ी सारा टाइम है तो फिर माइनक्राफ्ट, पबजी या वर्ल्ड ऑफ वारक्राफ्ट जैसे मुश्किल गेम्स को एक्सप्लोर करें।
अगर आप बस किसी रिलैक्सिंग फन की तलाश में हैं तो मारियो ट्राई करें या फिर आपके ऐप स्टोर में या फिर इंटरनेट पर फ्लैश गेम की तलाश करें। आप चाहें तो अपना खुद का टेक्स्ट बेस्ड गेम बना सकते हैं। तो बैठे क्यों हो, उठो और शुरू हो जाओ। Number 5, clean the house. हालांकि भले ही ये आपके मन में आने वाला सबसे पहला विचार न हो, घर की सफाई करना और उसे ऑर्गेनाइज करना किसी बोरिंग दिन में आपको बिजी रखने में मदद करता है। यह आपको शायद एक काम जैसा जरूर लग सकता है, लेकिन एक साफ घर होना आपको काफ़ी अच्छा महसूस करा सकता है। घर में बिताए जा रहे किसी दिन की बोरियत से राहत पाने में मदद के लिए अपने घर की सफाई करके देखें। अपने अलमारी को या ड्रेसर को ऑर्गेनाइज करने से आपके लिए आपके फेवरेट आउटफिट को पाना थोड़ा आसान हो जाएगा। किचन में चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने से आपकी फैमिली को मदद मिलेगी। आपकी फैमिली के साथ मिल जाए और अपने पूरे घर की सफाई में मदद करें। Number 6, have fun with some exercise. बस इसलिए क्योंकि आप घर पर अकेले, इसका मतलब ये नहीं निकलता कि आप कोई एक्सरसाइज नहीं कर सकते। कई सारे वर्कआउट्स के लिए इक्विपमेंट्स की जरूरत नहीं होती, केवल आपका खुद का बॉडी वेट या मूवमेंट ही जरूरी होता है। बोरियत से निपटने के लिए घर पर अकेले रहने के दौरान वर्कआउट करके देखें। ऑनलाइन आपको कई तरह के फ्री वर्कआउट वीडियो मिल जाएंगे। पुशअप्स या स्क्वाट्स से बिना कोई वजन यूज़ किए आपकी मसल्स को मजबूत करते हैं। जंपिंग जैक जैसी चीज़ें करना भी कार्डियो पाने का एक अच्छा तरीका हो सकता है। Number 7, plan your dream vacation. किसी के साथ बैठें और अपने ड्रीम वैकेशन स्पॉट के बारे में बात करें। उनसे डिस्कस करें कि आप कहाँ जाना चाहते हैं और वहाँ जाकर आप क्या करेंगे। उन सभी एडवेंचर के बारे में सोचें जहाँ आप दोनों जाना पसंद करेंगे। आप दोनों को आपके एडवेंचर के बारे में कैसा चाहते हैं के बारे में बात करें। आप जिन जगहों पर जाना चाहते हैं उनकी कुछ फेवरेट चीज़ों के बारे में बात करें। आप कुछ मैप्स ला सकते हो और उनके ऊपर अपने ट्रैवल रूट को ड्रॉ करके मज़े कर सकते हैं। आप जिन जगहों पर जाना चाहते हैं गूगल स्ट्रीट व्यू का यूज़ करके वर्चुअली वहाँ जाना भी बहुत मज़ेदार हो सकता है। आप चाहो तो थोड़ा क्रेजी भी बन सकते हैं, क्योंकि ट्रैवल करने के लिए आपको क्रेजी होना बहुत ज़रूरी है और नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Number 8, cook something tasty. घर में रहना कुछ बहुत स्वादिष्ट बनाने का एक अच्छा मौका होता है। किसी पहले से बनी या बोरिंग चीज़ में ही खुश ना हो जाए। अपने घर में रहने के समय को एक्साइटिंग बनाने के लिए अपना फेवरेट खाना या फिर कुछ नया बनाकर देखें। क्या किसी आसान और डिलीशियस चीज़ की तलाश में हैं? पिज़्ज़ा या पास्ता बनाकर देखें। क्या आप किसी नई रेसिपी को आजमाने में इंटरेस्ट रखने वाले कमिटेड कुक है? आप मीट या फिर अपनी खुद की कोई नई डिश बनाकर देख सकते हैं। Number 9, write down your thoughts. आप चाहें तो घर पर अकेले रहते समय खुद को बिजी रखने और टाइम पास करने में मदद के लिए लिखने में कुछ समय बिता सकते हैं। राइटिंग आपको एक स्टोरी बताने में, आपके विचारों को ऑर्गेनाइज करने में या फिर आपकी भावनाओं को व्यक्त करने में मदद कर सकती है। घर पर अकेले रहते समय अपनी बोरियत से निपटने के लिए आपकी क्रिएटिविटी को पेज के ऊपर उभरने दें। आप चाहे तो एक शॉर्ट स्टोरी, एक पोएम या एक काल्पनिक कथा या फिर एक डेली जर्नी भी लिख सकते हैं। तो आज हमने डिस्कस की कुछ ऐसे कामों के बारे में जो आप घर पर रहते समय बोरियत के टाइम कर सकते हैं।
तो आप इनमें से सबसे पहले कौन सा काम करेंगे जब आप घर में बोरियत हो?